नमस्कार, आप सबका हमारे चैनल Gyan-The Treasure पर स्वागत है। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे 4 नवंबर साल 2024 का राशिफल। हिंदू पंचांग के अनुसार नवंबर 4 2024 सोमवार कार्तिक माह के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि है और इस राहु काल सुबह के 8 बजे से लेके सुबह नौ बजकर छब्बीस मिनट तक मान के चलें। चंद्रमा vrischik राशि पर संचार करेगा और आप कोई भी Spiritual प्रोडक्ट shivaago डॉट कॉम या ओमजा डॉट कॉम से प्राप्त कर सकते हैं। बिल्कुल जेन्युइन, ऑथेंटिक, लैब सर्टिफाइड और साथ में अभिमंत्रित भी यदि आप चाहें तो। तो चलिए हम शुरुआत करते हैं सबसे पहले मेष राशि से। मेष राशि के जातकों को धन से जुड़े महत्वपूर्ण फैसलों के सकारात्मक परिणाम मिल सकते हैं। आज कुछ युवाओं को अपनी पहली इनकम मिल सकती है। कारोबार में छोटी-मोटी परेशानियां आ सकती हैं। जीवन साथी के साथ मिलकर कोई प्रॉपर्टी खरीदने का विचार कर सकते हैं। आज किसी रिश्तेदार के स्वास्थ्य में सुधार का शुभ समाचार मिलने से मन को शांति और राहत मिल सकती है। बड़ों के आशीर्वाद और मार्गदर्शन पर कार्य करें। अपनी ऊर्जा का सकारात्मक उपयोग करें। राजकीय क्षेत्र में आज आपका मान सम्मान बढ़ सकता है। किसी खास काम के लिए परिवार के लोगों को आपसे उम्मीद होगी। बदलते वातावरण का असर आपकी सेहत पर नजर आ सकता है। छोटी-छोटी परेशानियां आपकी यात्रा में बाधा डाल सकती है। लंबी दूरी की यात्रा पर जाने से पहले सभी आवश्यक चीज़ों को पैक आप कर लीजिएगा ताकि वो छूटे नहीं। वर्तमान परिवेश के कारण नकारात्मकता को अपने ऊपर हावी नहीं होने दें। अपनी योजनाओं और कार्यप्रणाली को गुप्त रखें। परिवार में सुख शांति बनी रहेगी। स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, लेकिन वर्तमान परिस्थितियों से सावधान रहें। जीवन साथी और आपके बीच में एक दूसरे के प्रति समझदारी बढ़ेगी, जिससे आपका दाम्पत्य जीवन मजबूत होगा। सिंगल राशि वाले को आज फ्लर्ट करने में कोई परेशानी नहीं होगी। आपके लिए शुभ अंक होगा 6। अब हम बात करते हैं vrishabh राशि की। vrishabh राशि के जातक आज आपको लेन देन के मामले में बहुत ही सूझबूझ से निपटाने होंगे। किसी सरकारी काम में निवेश करने से पहले उसकी नीति और नियमों का आप पूरा ध्यान रखें। आज धन से जुड़ी समस्याएं समाप्त हो गई। वर्तमान परिस्थिति में प्रॉपर्टी सेल से अच्छा फायदा होने की उम्मीद दिख रही है। आजीविका संबंधी कार्य योजनाएं बनाते हुए उन्हें लागू करने के लिए गंभीरता बनाए रखें। जो लोग कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर काम कर रहे हैं उन्हें बड़ी उपलब्धि प्राप्त हो सकती है।
किसी विदेश में रह रहे परिजन से कोई निराशाजनक सूचना सुनने को मिल सकती है। आज आप किसी से उधार लेने से बचें, नहीं तो आपको उसे उतार पाना मुश्किल होगा। आप अपने बढ़ते हुए खर्चों पर लगाम लगाने की पूरी कोशिश करेंगे, लेकिन फिर भी आप उसमें सफल नहीं हो पाएंगे। स्वास्थ्य की दृष्टि से यह समय आपके लिए मिलाजुला हो सकता है। किसी बेहद मशहूर पर्यटक स्थल पर जाने से बचें, अत्यधिक भीड़ का सामना करना पड़ सकता है। बहुत सारे रोमांटिक अवसर आपके रास्ते में आ सकते हैं। शादीशुदा लोगों का गृहस्थ जीवन अच्छा रहेगा। आर्थिक मामलों में सामंजस्य बनाए रखना होगा। आपके लिए भाग्यशाली अंक होगा सात। हम बात करते हैं mithun राशि की। mithun राशि के जातक किसी भी क्षेत्र में वित्तीय लाभों को तौलें और फिर निर्णय लें। व्यवसाय में आज ज्यादा काम की अधिकता रहेगी। आपके काम से जुड़े ज्ञान को बढ़ाने का अवसर आपको प्राप्त हो सकता है। नौकरी करने वालों की आर्थिक चिंता सता सकती है। आज आपका दिन अपनों की खुशियों के संग शुरू होगा। शिक्षक विद्यालय पढ़ाने जाएंगे, जिससे बच्चे अच्छी शिक्षा प्राप्त कर सकेंगे। हिंदी जगत में आज आपको सम्मान मिलेगा, जिससे आप अपने आप पर बहुत ज़्यादा गर्व महसूस करेंगे। स्वस्थ रहेंगे, लेकिन आपको अपने मानसिक स्वास्थ्य पर भी काम करना शुरू करना होगा। आज ही किसी थेरेपिस्ट या साइकोलॉजिस्ट से मिले। आज दोस्तों के साथ रोड ट्रिप प्लान किए जाने की संभावना है। दिन थकाने वाला होगा। अपने प्रियजनों के प्रति आपके मन में जो गलतफहमी थी वो सारी शंकाएं दूर होंगी। बाहर के मसालेदार भोजन से दूरी बनाए रखें, जिससे आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। नई ऊर्जा के साथ काम करेंगे, सभी काम सफलतापूर्वक होंगे। जीवन साथी से प्रेम मिलेगा, जिससे आपसी प्रेम और मजबूत होगा। सिंगल जातकों को किसी से पहली नज़र में प्यार हो सकता है। आजीवन साथी के साथ अच्छा महसूस करेंगे। आपका भाग्यशाली अंक होगा तीन। अब हम बात करते हैं kark राशि की। kark राशि के जातक आज के दिन किसी महत्वपूर्ण कार्य को पूरा करने के लिए अनुकूल है। अपनी ऊर्जा को सही दिशा में लगाएं। आपकी सकारात्मकता और संतुलित सोच से गतिविधियां सुनियोजित ढंग से होंगी। आपकी आय और मुनाफे में बढ़ोतरी होगी। व्यापारी बंधुओं को अपने कार्य पर फोकस करते हुए आगे बढ़ना है। किसी प्रॉपर्टी को किराए पर देने से लाभ होगा। आपको अपने कार्य के लिए पुरस्कार और प्रशंसा प्राप्त होगी। किसी भी तरह का पेपर वर्क करते समय आपको सावधानी बरतना है। अहंकार पर नियंत्रण रखें। वर्तमान समय शांति और धैर्य से व्यतीत करना है। आपस में सहयोग बनाए रखें। बहुत अधिक चर्चा में कोई सफलता हाथ से फिसल सकती है।
ब्लड प्रेशर तथा डायबिटीज से संबंधित नियमित जांच करवाएं। यदि आप यात्रा करने के बारे में सोच रहे हैं तो जल्दी टिकट बुक करने का प्रयास करें। इस तरह आपका बहुत सारा पैसा बचेगा। व्यवसायिक गतिविधियां सामान्य ही रहेंगी। जीवन साथी के स्वास्थ्य को लेकर चिंता रहेगी। अत्यधिक शारीरिक गतिविधियों के कारण मांसपेशियों में दर्द हो सकता है। कोर्ट कचहरी से जुड़े कार्यों में आपको जीत मिल सकती है। पुराने रिश्तों की यादें आज आपके दिमाग में घूम सकती है। प्रेम विषयों में भावुक होकर निर्णय लेना उचित नहीं होगा। आज आपका शुभ अंक होगा नौ। अब हम बात करते हैं singh राशि की। singh राशि के जातक, आपके व्यवसाय के दीर्घकालीन योजनाओं को गति मिल सकती है। संतान आज किसी ऐसे काम को कर सकती है जिससे आपका मान सम्मान ऊंचाइयों पर रहेगा। व्यवसाय में किए गए प्रयास आज फलीभूत होंगे। कुछ सामाजिक विषयों में आप सक्रियता बनाए रखें। आपका कोई महत्वपूर्ण निर्णय वरिष्ठ सदस्यों की मदद से लें तो आपके लिए अच्छा रहने वाला है। आज आप बड़ों की मदद के लिए सदैव तत्पर रहेंगे, लेकिन पैरों में दर्द अथवा कोई शारीरिक कष्ट होने से आप परेशान होंगे। आपकी किसी पुरानी की गई गलती से सबक लेना होगा। वैसे तो धन लाभ की स्थिति बनी हुई है। धातु संबंधी व्यापार से जुड़े लोगों को बड़ा रिस्क लेने से बचना चाहिए। आपको कार्य क्षेत्र में पहले से ही ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। कुछ लोगों का ज्यादा ध्यान नई नौकरी की तलाश में रहेगा। मौसम का असर स्वास्थ्य पर पड़ सकता है। नकारात्मक विचारों की वजह से आत्मबल में कमी महसूस हो सकती है। तेज ट्रैफिक में वाहन चलाना हरगिज आसान नहीं है, इसलिए ड्राइव करते समय सतर्क रहना जरूरी है। बच्चों के किसी मामलों को लेकर आप असहमत हो सकते हैं। आपका जीवन साथी आपको कोई गिफ्ट दे सकता है। सिंगल लोगों को पार्टनर का चुनाव करने में दिक्कत पैदा हो सकती है। आपके लिए शुभ अंक होगा पांच। हम बात करते हैं kanya राशि की। kanya राशि के जातक, आज आपकी आर्थिक स्थिति काफी मजबूत रहने की संभावना रहेगी। किसी प्रॉपर्टी या संपत्ति को बेचने से धन लाभ होगा। आपको अपने व्यापार में लाभ के योग हैं। बेरोजगार लोगों को आज नौकरी के आवेदन भेजने चाहिए। महिला सहकर्मियों के साथ वाद विवाद में बिल्कुल नहीं फंसे। पारिवारिक कामों में आज सफलता हासिल होगी, जिससे परिवार में सुख शांति बढ़ेगी। अपने काम की जिम्मेदारी किसी जिम्मेदार व्यक्ति को सौंपेंगे। शत्रु पक्ष से सतर्क रहना होगा, जिससे आपको कोई क्षति ना हो।
आज आप अपने दोस्तों के साथ किसी लंबी यात्रा पर जाएंगे, जिससे आपको एक यादगार लम्हा मिलेगा। हर काम गंभीरतापूर्वक करेंगे, जिससे आप जल्द ही नई ऊंचाइयों को टच करेंगे, छुएंगे। कुछ खास लोगों से आपकी निकटता बनी रहेगी। प्रेम में इमोशन प्रभावी रहेगा। शादीशुदा लोगों का गृहस्थ जीवन उतार चढ़ाव से भरा रहेगा। आपके लिए शुभ रंग होगा क्रीम और भाग्यशाली अंक होगा दो। हम tula राशि की बात करते हैं। tula राशि के जातक आज का दिन राहत देने वाला रहेगा। जिस काम को आपने छोड़ दिया था उससे जुड़ी कोई बात आज हो सकती। युवाओं को अपने भविष्य की योजना बनानी चाहिए। रुपए के हिसाब किताब को लेकर कुछ संशय हो सकता है। आज धन से जुड़े कार्य प्रभावित हो सकते हैं। कंप्यूटर से जुड़े बिजनेस में फायदेमंद स्थितियां बन रही है। यदि आज घर जल्दी जाने की तैयारी है तो ऑफिस की उलझन लेने से बचना होगा। किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम से रिलेटेड आज आपको अच्छा परिणाम मिल सकता है। आपको सलाह यही दूंगा कि गुस्सा करने के बजाय शांति से समस्या का समाधान करें। किसी मित्र को लेकर पुराना विवाद फिर से शुरू हो सकता है। व्यवसायिक गतिविधियां पहले की तरह जारी रहेंगी। परिवार के सदस्यों के साथ कोई धार्मिक कार्य संपन्न हो सकता है। सेहत का ख्याल रखें। आपको किसी तरह का कोई संक्रमण होने की संभावना है। गैस और कब्जियत जैसी दिक्कत रह सकती है। तरल पदार्थों का अधिक से अधिक सेवन करें। आगामी यात्रा के लिए सावधानीपूर्वक योजना बनाएं। यात्रा कार्यक्रम होने से उत्साह में इजाफा होगा। जीवन साथी से प्रेम मिलेगा और फैमिली का सपोर्ट और प्यार देखकर आप काफी खुश नजर आएंगे। आज आपकी लव लाइफ में मधुरता बनी रहेगी। आपके लिए भाग्यशाली अंक होगा तीन। हम बात करते हैं vrischik राशि की। vrischik राशि के जातक आज का दिन आपके लिए व्यस्तता भरा रहने वाला है। आप जल्दबाजी में कोई दिखावा ना करें, नहीं तो आपको समस्या हो सकती है और कार्य क्षेत्र में आप अधिकारियों के भरोसे को तोड़ सकते हैं। बड़े कारोबार या प्रॉपर्टी में निवेश के लिए समय अनुकूल है। अपना हुनर दिखाने के लिए सुनहरे अवसर प्राप्त हो। नौकरी में मनवांछित उपलब्धि मिलने के आसार हैं। स्वास्थ्य के मामले में मामूली पाचन विकार हो सकता है, लेकिन आप स्वस्थ रहें, कोई गंभीर बात नहीं है। यातायात में सावधान रहें, खासकर यदि आप लंबे समय से गाड़ी चला रहे हैं। व्यवसाय से जुड़े लोग को आज किसी काम को करने का मौका मिलेगा। आप बजट बनाकर चलें तो आप अपने भविष्य के लिए कुछ भी धन बचाने में कामयाब रहेंगे। जो लोग परोपकार के कार्य में कार्यरत हैं वो आज अपने धन का कुछ हिस्सा दान पुण्य के कार्य में भी लगाएंगे। आपको किसी को उधार देने से बचना होगा। शादीशुदा जातकों के लिए आज का दिन काफी अनुकूल है। प्रेम जीवन में आपको एहसास होगा कि आपका प्रिय आपको कितना चाहते हैं।
आपके लिए शुभ अंक होगा दो। अब हम बात करते हैं dhanu राशि की। dhanu राशि के जातक आय के अतिरिक्त स्रोत खुलने से आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। बिजनेस के लिए जिस काम के प्रति प्रयासरत थे उस कार्य की सिद्धि के लिए समय अनुकूल है। ऑफिस के कामकाज में फोकस कमजोर नहीं पड़ने दें। विदेशी कंपनियों में जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो उसके लिए दिन काफ़ी अच्छा है। आपका कोई दोस्त फिजिकल ट्रेडिंग की क्लास के बारे में बता सकता है। यात्रा पर जाने से अधिक खर्च बढ़ सकता है, इसलिए सावधान रहें। वैसे तो आज का दिन आपके लिए नई खुशियां लाने वाला है। आप अपने किसी नए मित्र के घर जा सकते हैं। संतान पक्ष से लाभ मिलेगा। हार्डवेयर का बिजनेस कर रहे लोगों को आज ज़्यादा मुनाफे वाला टेंडर मिलेगा। बिजनेस अच्छा चलाने के लिए किसी अनुभवी से सलाह लेंगे। घर पर आप आज धार्मिक कार्यक्रम का आयोजन करेंगे जिसमें आप अपने इष्ट मित्रों के साथ भोजन करेंगे। आप धैर्य से काम लें जिससे कि आप जल्द ही सफल हों। आपका कोई दोस्त आपकी मदद भी करेगा। जीवन साथी से निजी समस्याओं को शेयर करने से मन का बोझ थोड़ा सा हल्का होगा। प्रेम जीवन बिता रहे लोग आज के दिन अपने प्रिय से काफी खुश रहेंगे। महिलाओं के लिए हरा रंग आज बेहद शुभ रहने वाला है। हम बात करते हैं makar राशि की। makar राशि के जातक आज आर्थिक स्थिति में कुछ बड़े बदलाव होने के योग है। व्यापार में अनुभव महत्वपूर्ण है। गलतियां दोहराने से आप बचें। आज के दिन संपत्ति के मामले में काफी अहम रह सकता है। आज आप किसी संपत्ति को खरीदने की दिशा में विचार कर सकते हैं। दूसरों पर निर्भर रहने के बजाय अपने काम पर ज्यादा ध्यान दें। आज किसी को भी कोई कर्ज नहीं दें। आज किसी बात को लेकर बच्चे चिंतित हो सकते हैं। इस समय उन्हें आपके मार्गदर्शन की आवश्यकता होगी। प्रोफेशनल क्षेत्र में किसी प्रतियोगी के साथ विवाद होने की आशंका है। किसी खास मामले को लेकर आपकी सोच बदल सकती है। कला जगत से जुड़े लोगों के लिए दिन अच्छा है। कहीं से बड़े ऑफर मिल सकते हैं। स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, किसी भी प्रकार की चिंता ना करें। वाहन सावधानी पूर्वक चलाएं। किसी दूसरे शहर में ड्राइव करके जाना काफ़ी रोमांचक रहेगा। प्रोफेशनल क्षेत्र में किसी प्रतियोगी से बिल्कुल विवाद ना करें। आपका हंसमुख स्वभाव परिवार वालों के लिए परेशानी का कारण बन सकता है। स्वास्थ्य तो अच्छा ही रहेगा। आपकी रचनात्मक प्रतिभा खुलकर लोगों के सामने आएगी। विवाहित जातक आज परिवार के विस्तार की बात करेंगे। प्रेमी जोड़े एक दूसरे के साथ समय बिताकर खुशी महसूस करेंगे। आपके लिए शुभ अंक होगा एक। अब हम बात करते हैं kumbh राशि की। kumbh राशि के जातक आज धन संबंधी दिक्कतों का समाधान निकलेगा।
विद्यार्थियों के लिए दिन काफी उत्तम रहेगा। उच्च शिक्षा के मार्ग प्रशस्त होंगे और आपको अपने भाई बंधुओं से किसी अहम मुद्दे पर बातचीत करने का मौका मिलेगा और आप उनके साथ किसी ज़रूरी काम के लिए सलाह मशवरा भी कर सकते हैं। पहले का सारा नुकसान अब आप फायदे में परिवर्तित होता हुआ महसूस कर सकते हैं। व्यापार करने वालों के लिए आज का दिन महत्वपूर्ण है। नौकरी पेशा लोग अपने कार्य के प्रति समर्पित रहें। जल्दी कोई महत्वपूर्ण उपलब्धि मिलने के योग बन रहे हैं। आप रोजाना कम चीनी का सेवन करें तो अच्छा रहेगा। आपको कुछ सामाजिक कार्यों पर जोर देना होगा, तभी आप उन्हें आसानी से पूरा कर पाएंगे। दूरसंचार के साधनों में वृद्धि होने से आप प्रसन्न रहेंगे। आपको कुछ आर्थिक मामले आपको समस्या दे सकते हैं। आपके कार्यक्षेत्र में पद और प्रतिष्ठा बढ़ने से आप प्रसन्न रहेंगे। वैवाहिक संबंधों में बेहतरीन तालमेल बना रहेगा। यदि आप किसी रिश्ते में हैं तो आपका साथी नोटिस करेगा कि आप थोड़ा हटकर व्यवहार कर रहे हैं। आपके लिए शुभ अंक होगा दो। अब हम बात करते हैं मीन राशि की। मीन राशि के जातक, आज आपका मनोबल, कॉन्फिडेंस लेवल बहुत अच्छा रहेगा। व्यापार के काम से किसी दूसरे देश की यात्रा पर भी जाना पड़ सकता है। आज के दिन आय को कैसे बढ़ाया जा सकता है, इस बारे में विचार और प्रयास कर सकते हैं। किसी प्रॉपर्टी को खरीदने की सोच सकते हैं। व्यवसाय में आज कुछ चुनौतियां सामने आ सकती है। स्वभाव से आप एक मेहनती कार्यकर्ता हैं और अब आप देख सकते हैं कि आपका मेहनत वास्तव में कितना रंग ला रहा है। बच्चों का स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, पर कुछ लोगों का गलत खान पान की वजह से पेट खराब रह सकता है। परिवार के साथ की गई यात्रा आपको मानसिक समाधान देगी। अपना समय किसी खास व्यक्ति को देंगे जिससे आपकी खुशी बढ़ेगी और आपको उससे लाभ मिलेगा। स्पोर्ट्स क्षेत्र से जुड़े लोगों को आज सम्मान मिलेगा। अपने सरल स्वभाव की वजह से आपसे ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ने की कोशिश करेंगे। घरेलू कार्यों को पूरा करने में पड़ोसियों का सहयोग मिल सकता है। शादीशुदा लोग अपने गृहस्थ जीवन से संतुष्ट नजर आएंगे। जो लोग रिलेशनशिप में हैं अपने रिश्ते में आगे बढ़ें। आपके लिए शुभ अंक होगा आठ। तो धन्यवाद। आप सबका हमारे चैनल पे स्वागत है। आप हमारे चैनल पे सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजिए। धन्यवाद।